हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है Viruses. Viruses क्या हैं? ये न्यूक्लियोप्रोटीन एंटिटीज़ होते हैं। न्यूक्लियोप्रोटीन एंटिटीज़ का मतलब ये है कि ये दो चीज़ों के बने हैं, न्यूक्लिक एसिड और दूसरा है प्रोटीन। दूस-, दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि ये इंट्रासेलुलर ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। तीनों चीज़ इंपॉर्टेंट है। पैरासाइट आप समझते हैं जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहता है और अपना खाना वाना सब चीज़ क्या करता है, होस्ट से डिराइव करता है। दूसरा है इंट्रासेलुलर, यानी सेल के अंदर रहता है। एक टर्म है obligate, obligate parasite, in fact ये पूरा एक टर्म है। ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब है, इसे ऑब्लिगेट पैरासाइट को होलो पैरासाइट भी बोलते हैं। ये ऐसा पैरासाइट होता है जिसकी कि लाइफ साइकिल विदाउट यूजिंग, आपका सुटेबल होस्ट, जब तक कि वो अपने सुटेबल होस्ट में नहीं जाएगा वो अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं कर सकता है। स्पेशली वो रिप्रोड्यूस तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है। ऐसे पैरासाइट को हम ऑब्लिगेट पैरासाइट बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है Viruses, ये जो होस्ट की जो मशीनरी है उसको यूज़ करता है, use machinery of host, cellular machinery बोल सकते हो आप, ठीक है। जिस भी होस्ट में गया है उसकी सेल्यूलर मशीनरी को ये यूज़ करता है अपने को मल्टीप्लाई करने को, अपने को डिवाइड करने के लिए, फॉर इट्स मल्टीप्लिकेशन। और अगर ये सेल के बाहर है, किसी भी लिविंग सेल में नहीं है, तो ये इनर्ट होता है, इनएक्टिव होता है, एक डेड के समान आप इसे मान सकते हैं। और अगर ये सुटेबल होस्ट में है तो वहाँ पर ये एक्टिव होता है एक लिविंग एंटिटी के फॉर्म में। अब एक टर्म आता है वायरॉन। वायरॉन क्या होता है? Intact virus outside host cell. जो इंटैक्ट वायरस है या, या पूरा का पूरा जो वायरस है जब वो होस्ट सेल के बाहर रहता है तो उसे वायरॉन बोलते हैं। पहला वायरस जो डिस्कवर हुआ था वो था टोबैको मोज़ाइक वायरस। इसको डिस्कवर किया था एक रशियन साइंटिस्ट थे इवानोव्स्की, उन्होंने किया था, ठीक है। तो हमेशा मतलब जनरली क्वेश्चन आता है कि Viruses किसने डिस्कवर किए थे? इवानोव्स्की, जो कि एक रशियन साइंटिस्ट थे, उन्होंने डिस्कवर किया था। और कौन सा वायरस डिस्कवर किया था? Tobacco mosaic virus. Tobacco mosaic virus tobacco plant को ये इन्फेक्ट करता है, उसकी ग्रोथ को ये स्टंटेड ग्रोथ करता है उसमें, और लीव्स की उसमें मॉटलिंग करता है। ये कंटेजियस डिजीज़ होती है। इनफैक्ट अगर आप लीफ जो इन्फेक्टेड प्लांट है उसकी जो लीव्स हैं उसमें से अगर आप इसका सैप लेंगे और उसको हेल्दी प्लांट में डालेंगे तो वो उसको भी इन्फेक्ट कर देगा, यानी स्प्रेड होता है ये, ठीक है, कंटेजियस इन्फेक्शन है। अब Viruses जो होते हैं बैक्टीरिया से ये छोटे होते हैं, बैक्टीरिया से छोटे होते हैं। जैसे अगर हमारे पास कुछ फिल्टर्स होते हैं, ठीक है, कुछ फिल्टर्स हम लगाते हैं और जब हम अपना सैंपल या जो भी उसमें सैंपल डालते हैं उसमें, तो वो बैक्टीरिया को फिल्टर कर देते हैं और नीचे नहीं आने देते हैं बीकर में। लेकिन उन जो बैक्टीरिया फिल्टर है उनसे भी Viruses जो हैं वो फ्रीली वो नीचे आ सकते हैं, वो पास कर सकते हैं, they can pass through bacterial proof filters, क्योंकि उनका साइज जो है बैक्टीरिया से छोटा होता है। सबसे पहला जो वायरस आइसोलेट किया था और क्रिस्टलाइन किया था वो भी टोबैको मोज़ेक वायरस था, लेकिन वो स्टैनली ने किया था, स्टैनली ने किया था 1936 में। इसके बाद Viruses जो हैं न्यूक्लियोप्रोटीन होता है इनका नेचर, यानी न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन का बना होता है। ये डिस्कवर किया था पायरी और बाउडेन ने। कब किया था? 1937 में। तो इन्होंने पहली बार डिस्कवर किया था कि जो Viruses हैं वो उनका जो नेचर है वो क्या है, न्यूक्लियोप्रोटीन इनका नेचर है, ठीक है। अब हम एक एक करके थोड़ा बहुत, ये तो इन जनरल चीज़ थी कि अब हम थोड़ा थोड़ा हम छोटे छोटे टॉपिक्स में Viruses को कवर करेंगे। तो सबसे पहले इनका नेचर, नेचर जैसा मैं इनको आपको बता चुकी हूँ, न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं और इनका कोई भी सेलुलर स्ट्रक्चर इनमें प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। कोई भी सेलुलर स्ट्रक्चर इनमें प्रेजेंट नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि इनमें माइटोकॉन्ड्रिया है या ये है या वो है और सारे सेलुलर स्ट्रक्चर्स हैं, वो सब नहीं है। तो ये ना ही प्रोकैरियोट्स हैं ना ही यूकैरियोट्स हैं। और अगर फ्रीली ये प्रेजेंट है, लिविंग सेल के बाहर प्रेजेंट है, तो ये इनर्ट है, इनएक्टिव है और एक नॉन एक केमिकल की तरह प्रेजेंट है, नॉन लिविंग केमिकल की तरह ये प्रेजेंट है फ्री या एक्स्ट्रा सेलुलर स्टेट में। अगर ये लिविंग सेल के अंदर जाते हैं तो वहाँ ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं अपने आप को, और सिर्फ और सिर्फ लिविंग सेल के अंदर ही ये अपने आप को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जब ये जब ये किसी भी होस्ट सेल के अंदर जाते हैं, ये जब जाते हैं तो होस्ट सेल की जो मशीनरी होती है उसको टेक ओवर कर लेते हैं और उसको यूज़ करते हुए होस्ट सेल की मशीनरी में जैसे राइबोसोम्स हो गए, न्यूक्लियोटाइड्स हो गए आपके और एंजाइम्स हो गए होस्ट सेल के, उनको अपना यूज़ करके अपना सामान बनाते हैं वहाँ पर, मतलब अपने आप को रेप्लिकेट करते हैं, ठीक है। तो ये तो इनका नेचर हो गया। दूसरा है क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन क्योंकि इनका कोई इनमें ऐसी चीज़ नहीं है कि हम इनको उस बेसिस पे क्लासीफाई कर सके। तो इनका क्लासिफिकेशन हम करते हैं कि ये कौन से होस्ट सेल को इन्फेक्ट कर रहा है। इसके बेसिस पे अगर ये प्लांट को इन्फेक्ट कर रहे हैं तो हम इनको बोलते हैं फाइटोफाइजिने। ये प्लांट Viruses होते हैं, जैसे कि टोबैको मोज़ेक वायरस हो गया या पोटैटो मोज़ेक वायरस हो गया, ठीक है, या फिर बनाना, बनाना, अ, बंची टॉप वायरस होते हैं, ठीक है। तो जो भी Viruses प्लांट को इन्फेक्ट करेंगे उनको हम बोलेंगे फाइटोफेजिने, और जो एनिमल्स को इफेक्ट करते हैं उनको हम बोलते हैं जूफेजिने। तो ये एनिमल Viruses होते हैं। इनफैक्ट जो ह्यूमंस को अफेक्ट कर रहे हैं वायरस उनको भी हम जू, जूफेजिने ही बोलेंगे, ठीक है, एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमंस। इसमें क्या हो गया, आपके स्मॉल पॉक्स का वायरस हो गया, इन्फ्लुएंजा का वायरस हो गया, कोई भी वायरस का आप नाम ले सकते हैं जो कि एनिमल या ह्यूमंस को अफेक्ट कर रहा है। एक तीसरे टाइप के Viruses होते हैं जिनको हम खाली फेजिने बोलते हैं। ये भी तीन टाइप के होते हैं। एक होते हैं बैक्टीरियो फेजेस, जो कि ऐसे Viruses जो बैक्टीरिया को अफेक्ट करते हैं, यानी बैक्टीरियल Viruses. एक होते हैं माइकोफेजेस, यानी जो फंगस को अफेक्ट करते हैं, फंगल, अ, Viruses बोलते हैं जिन्हें। और लास्ट होते हैं साइनोफेजेस, यानी जो साइनोफेजेस यानी जो ब्लू ग्रीन एल्गल वायरस होते हैं, यानी जो ब्लू ग्रीन एल्गी को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब इनका साइज एंड शेप देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया Viruses जो हैं बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं, ठीक है। तो ये अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक एंटिटीज हैं जो कि, अ, these are even smaller than bacteria. तो जो सबसे छोटा जो वायरस है वो है alpha alpha mosaic virus. Alpha alpha mosaic virus जो है सबसे छोटा है, 17 नैनोमीटर्स का डायमीटर है। और जो सबसे जो बड़ा वायरस है वो है आपका मिक्सो वायरस। इनका साइज 100 इंटू टेन नैनोमीटर का होता है, ठीक है। अब इनका शेप, शेप के बेसिस पे Viruses अगेन तीन टाइप के हो सकते हैं। एक होते हैं हेलिकल, जो रॉड टाइप के होंगे, जैसे कि टोबैको मोज़ेक वायरस है, हेलिकल Viruses जो डॉट टाइप के होंगे। दूसरे होते हैं क्यूबॉइडल, इसमें रॉम्बिक, राउंडेड, पॉलीहेड्रल ये सब आते हैं, जैसे कि मम्प्स का वायरस है, हर्पीज वायरस है, इन्फ्लुएंजा वायरस है, ये होते हैं आपके क्यूबॉइडल वायरस। और लास्ट है बाइनल वायरस। बाइनल Viruses में आते हैं आपके बैक्टीरियोफेजेस, यानी ऐसे वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है। इनमें पॉलीहेड्रल हेड होता है, पॉलीहेड्रल हेड होता है और एक हेलिकल टेल होती है, करेक्ट। अब ये तो बात हो गई इनके साइज और शेप की। अब है composition and, uh, structure. Next topic is composition and structure. अब जो Viruses है, होते हैं उसमें दो चीज़ मैंने, मैंने आपको बताया कि न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं, ठीक है, न्यूक्लियोप्रोटीन एंटिटीज होती हैं। यानी पहली चीज़ तो इनमें होगी न्यूक्लिक एसिड। पहला चीज़ होता है न्यूक्लिक एसिड होता है, जिसको, अ, अ, एक न्यूक्लिक एसिड कोर होता है इनमें, जिसको कि उसका न्यूक्लियोइड या जीनोम होता है वायरस का, ठीक है, जो कि वायरस का न्यूक्लियोइड या जीनोम है। एक न्यूक्लिक एसिड कोर होगा अंदर से, और जो बाहर से होगी एक प्रोटीन शीट होगी। ये जनरली पूछते हैं कि वायरस की प्रोटीन शीट को क्या बोलते हैं, वायरस की प्रोटीन शीट को कैप्सिड बोलते हैं, ठीक है। कुछ कुछ एनिमल जो Viruses हैं उनमें इनके अलावा एक, अ, लूज मेम्ब्रेन होती है, अ, या कवरिंग होती है, या एक, एक एनवेलप होता है बहुत पतला सा, एक लूज सा, और उस कुछ एनिमल Viruses में, ठीक है, और उस एनवेलप में, अ, कुछ सरफेस प्रोजेक्शंस निकले होते हैं, जैसे ऐसे सरफेस प्रोजेक्शंस निकले होते हैं या स्पाइक्स निकली होती हैं जो कि ग्लाइकोप्रोटीन की बनी होती हैं। Not in every viruses but in some animal viruses there is outer, uh, membranous covering, there is outer, outer me-, me-, membranous covering which is called envelope, and this envelope may contains, uh, surface projections. It bears surface projections or, uh, which are also called as spikes. So these surface projections are also called spikes, and these are made up of glycoproteins. ठीक है, इनको, इन, अ, जो सरफेस प्रोजेक्शंस हैं या स्पाइक्स हैं जो ग्लाइकोप्रोटीन के बने होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, पेप्लोमियर्स, ठीक है। अब किसी किसी Viruses में, किसी किसी Viruses में कुछ एंजाइम्स हो सकते हैं जो कि न्यूक्लियोइड या फिर जो ये एनवेलप है उसमें वो प्रेजेंट होते हैं, अ, उसमें वो, अ, प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियोइड या जो उनका एनवेलप है, ठीक है। अब बात, ये जो कैप्सिड है कैप्सिड क्या है? एक प्रोटेक्टिव कवरिंग है। प्रोटेक्टिव कवरिंग है जो वायरस को प्रोटेक्ट कर रही है और इसमें रिपीटेड प्रोटीन सब यूनिट्स की ये बनी होती है, यानी छोटे छोटे प्रोटीन सब यूनिट्स की ये बनी होती है जिनको कि कैप्सोमियर बोलते हैं, कैप्सोमियर्स बोलते हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे क्या होते हैं? प्रोटीन सब यूनिट है जो मिलके कैप्सिड बनाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं न्यूक्लियोइड की। अगेन यानी जो न्यूक्लिक एसिड जो कोर है या यानी जो न्यूक्लिक एसिड है या जो जीनोम है वायरस का, वो क्या है, ठीक है। ये हम वैसे पहले भी बा-, बात कर चुके हैं। तो ये जो न्यूक्लियोइड है ये वायरल क्रोमोसोम को रिप्रेजेंट करता है और एक ही मॉलिक्यूल होता है इसमें न्यूक्लिक एसिड का। It is made up of single molecule of nucleic acid. वो सिंगल मॉलिक्यूल न्यूक्लिक एसिड का या तो डीएनए हो सकता है या आरएनए हो सकता है। डीएनए वायरस जो डीएन जिसमें डीएनए होगा उसको बोलते हैं deoxy viruses. This is all repetition जो हमने एक लेक्चर में हम ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो जो जिसमें डीएनए होगा वो क्या हो जाएंगे आपके डीऑक्सी Viruses, और जिसमें आरएनए हो जाएगा वो क्या हो जाते हैं राइबो Viruses. अब डीएनए वायरस की बात करते हैं। डीएनए जनरली क्या होता है? डबल स्ट्रैंडेड होता है, लेकिन किसी किसी वायरस में ये सिंगल स्ट्रैंडेड भी होता है। डबल स्ट्रैंडेड किसमें हो गया आपका? जो बैक्टीरियोफेजेस हैं, बैक्टीरियोफाज हैं, ठीक है, या फिर जो आपका, अ, जैसे कि कॉलीफ्लावर मोजाइक वायरस है, ठीक है, इनमें डबल स्ट्रैंडेड होगा। और, अ, जनरली तो डबल स्ट्रैंडेड होता है, लेकिन किसी किसी में क्या होता है सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, जैसे कि कॉलीफेज Viruses जो होते हैं, इसका एग्जाम्पल है आपका five one seventy four virus, ठीक है। और ये ध्यान रखना है कि किसी भी, अ, उसमें वायरस में डीएनए आरएनए साथ प्रेजेंट नहीं होंगे, एक ही मॉलिक्यूल होगा डी, अ, एक ही मॉलिक्यूल होगा न्यूक्लिक एसिड का, वो डीएनए भी हो सकता है आरएनए भी हो सकता है, लेकिन दोनों कभी भी साथ प्रेजेंट नहीं होंगे। अगेन आरएनए की बात करें तो अगेन आरएनए क्या होता है, जनरली क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, ठीक है। और सिंगल स्ट्रैंडेड में आपके, अ, जैसे आ गया एचआईवी वायरस, ये सिंगल स्ट्रैंडेड वायरस है, या फिर इन्फ्लुएंजा वायरस जो हो गया, या टोबैको मोज़ेक वायरस हो गया, इन्फ्लुएं-, इन्फ्लुएंजा वायरस भी इसी में आता है। जबकि किसी किसी में जो आरएनए है वो क्या है, डबल स्ट्रैंडेड होता है, जैसे कि रियो Viruses में, रियो Viruses या, अ, वुंड ट्यूमर Viruses में, ठीक है, इन दो Viruses में क्या है, डी, अ, आरएनए क्या होता है, डबल स्ट्रैंडेड होता है। अब बात करते हैं राइबो Viruses की, की। राइबो Viruses डबल स्ट्रैंडेड भी हो सकते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड भी होते हैं, लेकिन अगेन हम राइबो Viruses को दो अगर और कैटेगरीज में हम उनको डिवाइड कर सकते हैं। राइबो Viruses ठीक है, राइबो Viruses को अगेन दो कैटेगरी में हम इनको डिवाइड कर सकते हैं। एक क्या होते हैं, आरएनए आरएनए Viruses, एक होते हैं RNA DNA viruses. RNA RNA viruses क्या हो सकते हैं, क्या होते हैं, जिसमें कि आरएनए डायरेक्टली फंक्शन करता है फॉर इट्स ओन रेप्लिकेशन, यानी आरएनए से सीधे सीधे आरएनए बन जाएगा, आरएनए से सीधे सीधे क्या है, आरएनए बन जाएगा। तो ये हो गए आरएनए आरएनए Viruses. इसमें आपके टोबैको मोज़ेक Viruses हो गए, आपके इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया, पैरामिक्सो वायरस हो गया, तो सिंपल वायरस हो गए कि आरएनए से सीधे सीधे आरएनए बना, यानी आरएनए जो है डायरेक्टली फंक्शन करेगा as a template for the synthesis of its other RNA strand. Okay, अपने रेप्लिकेशन के या for the for its own replication RNA will be used as a template simply. RNA DNA viruses क्या होते हैं, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में। आरएनए डीएनए Viruses क्या होंगे कि आरएनए जो है पहले क्या करेगा, एक कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनाएगा थ्रू रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस। ये प्रोसेस क्या है, जनरली डीएनए से आरएनए बनता है, यहाँ क्या हो रहा है, आरएनए से डीएनए बना है, तो ये प्रोसेस क्या हो गया, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस। एंजाइम कौन सा यूज होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यूज होता है, ठीक है। और बाद में ये जो डीएनए है ये फिर आगे जाके वायरल आरएनए या फिर नॉर्मल जो वायरस का आरएनए है वो बनाएगा, ठीक है। तो ऐसे Viruses जो आरएनए से डीएनए Viruses हैं इनको रेट्रोवायरसेस भी बोलते हैं। इसमें आपका एचआईवी Viruses और ऑन्कोजेनिक Viruses यानी जो कैंसर कॉजिंग Viruses होते हैं वो आते हैं, ठीक है। इसको हम डिटेल में रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में पढ़ेंगे। तो ये ख़त्म हो गया Viruses. अगर आपको समझ आया होगा तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.